नमस्कार दोस्तों, Technicalmasti चैनल पर आप सभी का स्वागत है। और आज की इस वीडियो में मैं लेके आया हूं Redmi और पोको कंपनी के ग्यारह हजार रुपए में आने वाले 5G smartphone, जिसमें पहला स्मार्टफोन है Redmi 13 Series का 13c 5G और दूसरा पोको की M series का Poco M6 Pro 5G। तो आज करेंगे इन दोनों की unboxing और Comparison एक साथ और देखेंगे कौन सा स्मार्टफोन रहेगा आपके लिए सबसे बेस्ट। ये दोनों है हमारे पास बेस वेरिएंट फोर जीबी रैम के साथ आते हैं दोस्तों। ग्यारह हजार रुपए में आप इन्हें ऑनलाइन या ऑफलाइन स्टोर से परचेज कर सकते हैं। दोनों के बॉक्स अलग-अलग कलर के आते हैं, ब्लैक फॉन्ट और व्हाइट फॉन्ट में सारी डिटेल्स को मेंशन किया हुआ है। बैक साइड में कुछ हाईलाइट फीचर्स जिन्हें मैं वीडियो में आपको आगे बताऊंगा, तो बने रहिए मेरे साथ वीडियो में। चैनल पे आए हो फर्स्ट टाइम सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, क्योंकि ऐसी वीडियोस आपके लिए मैं यहाँ पर रेगुलर लाता रहता हूँ। तो शुरुआत हम Redmi 13 से करते हैं दोस्तों। तो सबसे ऊपर स्मार्टफोन ही रखा हुआ है, इसे तो रखते हैं फिलहाल साइड। अंदर एक छोटा सा बॉक्स जिसके बैक साइड में सिम इजेक्टर पिन, अंदर quick start guide, user manual, cover आपको इसके साथ अलग से परचेज करना पड़ेगा। एक चार्जर अडेप्टर मिलता है नॉर्मल सा 10 वोल्ट का 5 वोल्ट 2 एम्पियर की आउटपुट रेटिंग के साथ। आपको लग रहा होगा कि 18 वोल्ट तो बॉक्स पर लिखा हुआ है, लेकिन सपोर्ट करता है 18 वोल्ट को, ले वो आपको अलग वो आपको अलग से परचेज करना पड़ेगा। इसके बाद जो यूएसबी केबल आपको दी गई है इसमें type A to type C है दोस्तों, लेंथ और क्वालिटी बढ़िया मिल जाती है। आते हैं Poco M6 Pro पर, यहाँ भी सबसे ऊपर स्मार्टफोन ही रखा हुआ है। इसके बाद बिल्कुल सेम बॉक्स, यहाँ भी सिम इजेक्टर पिन, लेकिन यहाँ आपको मिलेगा एक फ्लेक्सिबल ट्रांसपेरेंट सिलिकॉन का कवर दोस्तों, काफी सॉफ्ट। सौ डेढ़ सौ रुपए बच गए कवर के, जो रेडमी में नहीं बचते। Quick start guide, user manual यहाँ भी दी गई है। साढ़े बाईस वोल्ट का चार्जर, जी हाँ दोस्तों, यहाँ चार्जर आपको ज़्यादा मिलता है। हालांकि फ़ोन तो ये भी 18 वोल्ट तक ही सपोर्ट करता है, लेकिन फिर भी कम से कम साढ़े बाईस वोल्ट का फास्ट चार्जर तो दिया है। इसके बाद USB cable type A to type C यहाँ भी मिल जाती है। अब आते हैं हम दोनों स्मार्टफोन पर, और ये है दोनों स्मार्टफोन जिनका फ्रंट लुक कुछ ऐसा आपको देखने को मिलेगा। साइज दोनों का लगभग एक जैसा है दोस्तों, लेकिन Redmi 13C पर कोई प्री अप्लाइड स्क्रैच गार्ड नहीं मिलता, जबकि Poco M6 Pro पर एक प्री अप्लाइड स्क्रैच गार्ड भी दिया गया है। इन हैंड फील यहाँ पर ज्यादा चौड़ा और बड़ा लग रहा है Redmi 13C। दोनों की पावर को मैंने एक साथ ऑन किया था, यहाँ पर फास्ट ऑन हो गया है Redmi 13C। और सबसे ज्यादा निराशा वाली बात यह है कि इतने पैसे खर्च करने के बाद इसमें ड्रॉप नॉच डिस्प्ले मिलती है, जबकि पोको आपको एक पंच होल डिस्प्ले दे रहा है। अब एक बार दोनों स्मार्टफोन के बैक पैनल को देख लीजिए दोस्तों, बिल्कुल फ्लैट है, लेकिन काफी बड़ा अंतर है। Redmi 13C का जो बैक पैनल है ये प्लास्टिक बॉडी के साथ आता है दोस्तों, लेकिन जो डिजाइन है वो आपको इसके बैक पैनल में काफी कमाल के, जैसी मैं मूवमेंट कर रहा हूं तो यहां पर आपको एक लाइनिंग दिख रही होगी जो काफी कमाल की लगती है। अभी आपको तिरछी लाइनें दिख रही होंगी और इस साइड देखें तो सीधी लाइनें, और इस साइड देखें तो लाइन गायब हो जाती है और लाइट का रिफ्लेक्शन में काफी बढ़िया डिजाइन आपको नजर आता है। तो बढ़िया बैक पैनल दिया गया है, लेकिन स्क्रैचेस इस पर आ सकते हैं। वहीं पर जो Poco M6 Pro का बैक पैनल है दोस्तों, ये ग्लास बॉडी है दोस्तों, इस पर स्क्रैचेस नहीं आते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये मेरे पास बिल्कुल शार्प नाइफ है और अब मैं इस पर स्क्रैचेस डालने वाला हूं। तो ये यहां पर आप देख सकते हैं, तो ये मैंने स्क्रैचेस डाले और यहाँ पर मैं साफ कर लेता हूँ एक बार। अब देखिए दोस्तों, अभी आपको यहाँ पर छाप तो दिख रहे होंगे स्क्रैच के, लेकिन मैं कपड़े से साफ करके आपको दिखा देता हूँ एक बार। तो अब देखिए दोस्तों, कोई स्क्रैचेस नजर आ रहे हैं? बिल्कुल भी स्क्रैचेस नहीं आते। तो ये बैक पैनल आपको बहुत बढ़िया मिल जाता है। दोनों स्मार्टफोन के कैमरा मॉड्यूल को देखिए, लेंस हल्के उठे हुए हैं दोस्तों, लेकिन जो मेन कैमरा है दोनों स्मार्टफोन के वो आपको मिलेंगे फिफ्टी मेगापिक्सल के और दूसरा जीरो पॉइंट जीरो एट मेगापिक्सल और यहाँ टू मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर कैमरा दिया गया है विद एलईडी फ्लैश लाइट। यहाँ पोको की ब्रांडिंग, यहाँ रेडमी की ब्रांडिंग की गई है। मोबाइल तो हमने ऑलरेडी ऑन करके रखे हुए हैं। इनकी ब्राइटनेस को भी 100% हमने किया हुआ है। ज़्यादा ब्राइट डिस्प्ले आपको मिलेगी पोको की 550 निट्स तक की, इसमें आपको 450 निट्स की ब्राइटनेस मिलती है। कलर्स तो बढ़िया मिल जाते हैं दोनों स्मार्टफोन में, लेकिन रेडमी को थोड़ा ब्राइटनेस और ज़्यादा देनी चाहिए थी। बाकी आइकन आपको नजर आ रहे होंगे, एज और बेजल्स हैं वो कॉर्नर ऊपर से तो पतले हैं, नीचे चिन ज़्यादा आपको मिलेगी। इसके बाद जो यूजर इंटरफेस है दोस्तों, रेडमी में तो होम स्क्रीन में राइट साइड स्क्रॉल करने पर और पोको में स्क्रॉल अप करते ही सारे के सारे एप्लीकेशन आपको नजर आएंगे। यहाँ पोको में आपको काफी सारे फालतू प्री इंस्टॉल एप्लीकेशन और फालतू के गेम्स काफी नजर आ रहे होंगे। रेडमी में बिल्कुल क्लीन यूआई दिया गया है, लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों। यहाँ अगर हम गेम्स का फोल्डर ओपन करें तो फालतू के गेम यहाँ बैठे हैं और फालतू की प्री इंस्टॉल एप्लीकेशन यहाँ बैठे हैं। इन्हें इंस्टॉल कर सकते हैं आप और प्ले स्टोर से अपनी पसंद की एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। दोनों स्मार्टफोन 90 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ आते हैं। टच काफी स्मूथ और फास्ट मिल जाएगा आपको दोनों स्मार्टफोन का। चलिए डिस्प्ले की बात भी कर लेते हैं। तो 6.74 इंच की H D plus I P S L C D के साथ आता है Redmi 13C, जिसका एस्पेक्ट रेशो है twenty is to nine, screen resolution seven twenty into sixteen hundred pixel, pixel density two sixty P P I की और कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोडक्शन इसमें मिल जाता है। वहीं पर Poco M6 Pro आपको दे रहा है 6.79 इंच की full H D plus I P S L C D. काफी बड़ा अंतर आ गया डिस्प्ले में दोस्तों। यहाँ एच डी प्लस है, यहाँ full H D plus display आ गई, ट्वेंटी इस टू नाइन का एस्पेक्ट रेशो और resolution ten eighty into two thousand four hundred sixty pixel, pixel density three ninety six P P I और कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोडक्शन यहाँ भी आपको दिया गया है। हाइट देखें तो 168 मिलीमीटर की हाइट मिलेगी आपको Redmi 13C में और 168.6 मिलीमीटर की हाइट आपको Poco M6 Pro में मिलती है। विड्थ ज्यादा है Redmi 13C की दोस्तों, पूरे 78 mm की है दोस्तों, जबकि 76.2 mm की आपको पोको में मिलती है। थिकनेस में देखें तो यहाँ 8 mm की थिकनेस के साथ रेडमी आता है, 8.1 mm की थिकनेस के साथ थोड़ा मोटा है Poco M6 Pro। Weight 199 ग्राम, इसका 192 ग्राम, दोनों के अंदर 5000 mAh की बैटरी लगी हुई है। अब दोस्तों हम दोनों स्मार्टफोन की जो सेटिंग है इसे ओपन कर लेते हैं। सेटिंग का जो इंटरफेस है दोनों स्मार्टफोन का आपको एक साथ नजर आएगा दोस्तों, क्योंकि रेडमी का ही सब ब्रांड है पोको और यहाँ पर MIUI वर्जन ही दोनों स्मार्टफोन में दिया गया है। सबसे ऊपर मिलता है अबाउट फोन सेक्शन और देखिए MIUI वर्जन 14 का मिलता है दोनों स्मार्टफोन में। स्टोरेज के मामले में पीछे हो जाता है Poco M6 Pro, sixty four G B का दिया है, जबकि यहाँ वन ट्वेंटी एट जी बी का स्टोरेज मिल जाता है Redmi 13C में। और आजकल कंपनियां स्टोरेज पर बहुत ही ध्यान दे रही है दोस्तों। इवन आपको आठ हज़ार रुपये के नीचे के रेंज के स्मार्टफोन में भी एक सौ अट्ठाईस जीबी का स्टोरेज नॉर्मली आज के टाइम में दिया जा रहा है। बाकी एंड्रॉइड थर्टीन के साथ आएंगे दोनों स्मार्टफोन। डिटेल में चले तो four G B RAM plus two G B virtual RAM, four G B RAM plus one G B virtual RAM. RAM type है L P D D R four X, two point two gigahertz का ऑक्टा कोर प्रोसेसर मिलेगा दोनों स्मार्टफोन में, लेकिन चिपसेट है अलग अलग। दोस्तों Redmi 13C MediaTek Dimensity 6100 plus के चिपसेट के साथ आता है, Poco M6 Pro आता है Qualcomm Snapdragon 4 Gen 2 के साथ। दोनों ही एक जैसे चिपसेट हैं दोस्तों, और यहाँ पर तो आप सभी की पसंद मैटर करेगी। फोर एन एम का फैब्रिकेशन मिलेगा आपको पोको में और सिक्स एन एम का फैब्रिकेशन रेडमी में दिया गया है। माली जी फिफ्टी सेवन के ग्राफिक रेडमी में, पोको में एड्रीनो 613 के ग्राफिक दिए गए हैं। इसके अलावा जो स्टोरेज टाइप दोनों में मिलता है वो U F S two point two का दिया गया है। अब एक छोटी सी नज़र लास्ट में कैमरा पे डालते हैं दोस्तों, तो कुछ ऑब्जेक्ट पे फोकस करते हैं। दोनों स्मार्टफोन के रियर कैमरा को एक साथ ओपन कर लिया है। ज़्यादा कलरफुल कैमरा पर्सनली मुझे यहाँ पर पोको का लग रहा है दोस्तों, कलर्स बढ़िया लग रहे हैं। वैसे दोनों स्मार्टफोन के कैमरा बढ़िया है। जूमिंग पावर देखें तो यहाँ है टेन एक्स और रेडमी में भी टेन एक्स, दोनों से आप दस गुना जूम कर सकते हो, लेकिन फुल जूम होने के बाद ज़्यादा बेटर कलर Redmi 13C से आ रहे हैं। बाकी वीडियो मोड में टेन एटी पी में thirty F P S, seven twenty P में thirty F P S, time lapse का दोनों में मिल जाता है ऑप्शन, और नाइट मोड दिया गया है। फ्रंट कैमरा है एट मेगापिक्सल के दोनों स्मार्टफोन के। और ये देखिए दोस्तों फ्रंट सेल्फी कैमरा तो यहाँ पर पोको का ही बढ़िया लग रहा है। बाकी जूम सपोर्ट दोनों स्मार्टफोन के फ्रंट कैमरा में नहीं मिलता है। ओवरऑल देखा जाए तो दोनों ही स्मार्टफोन अपनी अपनी विशेष खूबियों के साथ आते हैं। ग्यारह हज़ार रुपये कीमत है दोनों स्मार्टफोन की। और जो ये Poco M6 Pro है सेल के अंदर तो दस हज़ार रुपये का भी हो गया था दोस्तों। लेकिन अब फाइनली जो बात आती है वो आती है किसे हमें परचेस करना चाहिए। तो दोस्तों सबसे पहले तो आप सभी की पसंद मैटर करती है। अगर आप पहले से रेडमी यूज़र हो तो रेडमी का पसंद आएगा, पोको यूज़र हो तो पोको का आपको स्मार्टफोन पसंद आएगा। फीचर्स के मामले में ज़्यादा बढ़िया फीचर्स हो या चार्जर के मामले में भी Poco M6 Pro आगे निकल जाता है दोस्तों। तो पर्सनली ये स्मार्टफोन वैसे बढ़िया है, लेकिन इतना ट्रस्ट नहीं बना पाया अभी तक पोको मार्केट में दोस्तों जितना रेडमी का है। रेडमी को मैं कह सकता हूँ एक ट्रस्टेबल स्मार्टफोन है दोस्तों, लेकिन पोको को इतना नहीं कह सकता क्योंकि सौ में से दस पीस तो इसके खराब निकल जाते हैं और अपडेट होने के बाद कुछ ना कुछ प्रॉब्लम या कोई इशू जरूर आ जाता है। तो कंपनी को इन छोटी छोटी चीज़ों पर ध्यान देना चाहिए। पोको अभी इतना सक्सेस नहीं है जितना रेडमी हो चुका है। बाकी तो अपनी अपनी पसंद है दोस्तों, आप कमेंट बॉक्स में बताइए इन दोनों में से आपको कौन सा स्मार्टफोन पसंद आया, कौन सा आप परचेज करना चाहोगे। वैसे दोस्तों एक बात कहूँ तो ये ब्लैक कलर वेरिएंट में मत लेना कभी भी Poco M6 Pro को, ये इतना गंदा हो जाता है। इसका बैक पैनल देखिए, अभी हम unboxing ही कर रहे हैं, कितने फिंगरप्रिंट विजिबल हो रहे हैं इस पर आप यहाँ पर देख सकते हैं। दूसरा जो कलर वेरिएंट आता है उस पर बिल्कुल भी विजिबल नहीं होते। और यही देख लीजिए यहाँ पर, अगर ये भी ब्लैक कलर का होता तो दोस्तों इस पर भी बिल्कुल इसी के जैसे दाग दिखते। तो बाकी आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप सबके जरूर कुछ ना कुछ काम आएगी, जिससे आपको एक नया स्मार्टफोन परचेज करने में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में अगली unboxing के साथ, तब तक के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद।